श्री चरणों में दो पंक्तियों से, एक श्लोक की दो पंक्तियों से मैं निवेदन करता हूं और अपना काव्य पाठ आरंभ करता हूं। जटाटवी गलत जल प्रवाह पावित स्थले गले में लंबे लंबिताम भुजंग तुंग मालिकाम डमड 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 निरावट डमरवयम चकार चंड तांडवत तनोतु न शिव शिव। जटाकटाह संभ्रमम भ्रमन लिंप निर्झरी बिलोल बीच बल्लरी विराजमान मूर्धनि धगत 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 जवल लाट पट्ट पावके किशोर चंद्रशेखरे रति प्रतिक्षणम मम।
क्या कहना है, वाह, बहुत अच्छा भाई,
मन तो मेरा भी करता है लिख दूं हंसी ठिठोली मैं, मन तो मन तो मेरा भी करता है लिख दूं हंसी ठिठोली मैं, किशन कन्हैया ब्रज वृंदावन बोलूं मीठी बोली मैं।
वाह, मेरा भी, वाह वाह,
मन तो मेरा भी करता है लिख दूं हंसी ठिठोली मैं, किशन कन्हैया ब्रज वृंदावन बोलूं मीठी बोली मैं। लेकिन लेकिन भारत माता को जब जब गाली दी जाती है, धमकी हमको देश तोड़ने वाली भी दी जाती है, तब धमनी में बहने वाला रक्त खोलने लगता है, मेरे प्राणों का वाहक वह रुद्र बोलने लगता है। भूमि भूमि देश की इंच मात्र भी नहीं कहीं कटने देंगे, जब तक प्राण रहेंगे तन में देश नहीं बटने देंगे, जब तक प्राण रहेंगे तन में देश नहीं बटने देंगे।
क्या कहना है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा रामकिशोर जी, क्या कहना है, क्या कहना है उपाध्याय,
चाफेकर के चित्र लगा दो लाल चौक मीनारों पर, चाफेकर के चित्र क्यों, किसी और के क्यों नहीं?
बहुत अच्छे उपाध्याय, वाह वाह
एक मां के तीन बेटे और भारत माता के चरणों में चरणों में तीनों दीपक अर्पित कर दिए। यह समाचार सुनकर भगिनी निवेदिता चाफेकर जी की मां से मिलने गई। चाफेकर की मां फफक फफक कर रोने लगी। निवेदिता ने कहा, बहन रोले, तूने तीन तीन बेटे खोए हैं, मैं तेरी पीड़ा को समझ सकती हूँ। चाफेकर की माँ ने जो उत्तर दिया, बात जिस शहीद दिवस हमने कल मनाया था। चाफेकर की माँ ने कहा, बहन ये आंसू इस बात के लिए नहीं है कि मैंने तीन बेटे खो दिए हैं, आंसू इस बात के हैं कि जब सोती हूँ और सपने में भारत माता को बेड़ियों में जकड़ी हुई पाती हूँ, तब मन करता है काश एक आध बेटा और दिया होता तो माँ को आजाद करा देती।
वाह, क्या कहना है, क्या कहना है,
चाफेकर के चित्र लगा दो लाल चौक मीनारों पर, नर्म नहीं होना है हमको अब घर के गद्दारों पर। चाफेकर के चित्र लगा दो लाल चौक मीनारों पर, नर्म नहीं होना है हमको अब घर के गद्दारों पर। हुर्रियत वाले सांपों के सर पर लाठी से वार करो, पाकिस्तानी एजेंटों का घाटी से संहार करो, भारत के नक्शे से हम कश्मीर नहीं कटने देंगे, जब तक प्राण रहेंगे तन में देश नहीं बटने देंगे, जब तक प्राण रहेंगे तन में देश नहीं बटने देंगे।
नहीं बटना नहीं, बहुत अच्छा है, क्या कहना है, क्या कहना है उपाध्याय जी, वाह, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे,
क्या कहते हैं हमसे?
कि ये हिंदुस्तान के लोग घास फूस खाने वाले, शाकाहारी, बंशी बजाने वाले को पूजने वाले, ये क्या युद्ध में ठहरेंगे? तब कहता हूं, पूजते हैं गाय को पर शेर भी पाले गए हैं, पूजते हैं गाय को पर शेर भी पाले गए हैं, सुन हमारी हड्डियों से वज्र भी ढाले गए हैं।
वाह वाह, क्या वाह, वाह, बहुत अच्छा,
पूजते हैं गाय को पर शेर भी पाले गए हैं, सुन हमारी हड्डियों से वज्र भी ढाले गए हैं। हमको मिटाने को चले शक हूण बाबर और सिकंदर, मिट गए नामो निशां तक, शेष हैं दो चार खंडहर, चुन गए दीवार में पर गर्दनें झुकती नहीं हैं, रोकने से बरगदों के आंधियां रुकती नहीं हैं। हम हम अमरता के पुजारी शस्त्र से मरते नहीं हैं, युद्ध की धमकी न देना, युद्ध से डरते नहीं हैं।
बहुत अच्छा है, क्या कहना है, क्या कहना है,
युद्ध की धमकी न देना, युद्ध से डरते नहीं। क्यों नहीं डरते?
वाह,
युद्ध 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 रावण ने लड़ा था, ध्वंस लंका हो गई थी। युद्ध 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 रावण ने लड़ा था, ध्वंस लंका हो गई थी। कंस को पटका उठाकर दूर शंका हो गई थी। और शिवाजी वीर ने जब आंत अफजल खां की फाड़ी, दुष्ट दुशासन की जैसे भीम ने बाजू उखाड़ी, सोने इकहत्तर की तरह से दो धड़ों में तोड़ देंगे, सिंध और बालूच के भी रास्ते हम मोड़ देंगे, गीदड़ों गीदड़ों हम बार छुपकर पीठ पर करते नहीं हैं। युद्ध की धमकी न देना, युद्ध से डरते नहीं हैं।
डरते नहीं है, बहुत अच्छा है,
युद्ध की धमकी न देना, युद्ध से डरते नहीं हैं।
बहुत अच्छा है,
और जब वो शीत युद्ध करता है तब, तब हम सर्जिकल स्ट्राइक करते हैं। और जब हम सर्जिकल स्ट्राइक करते हैं तब पूरी दुनिया थर्राती है।
क्या बात है
लेकिन भारत किस चीज में कमजोर रह जाता है? भारत दगाबाजी देने में, धोखा देने में पिछड़ जाता है, क्योंकि वह हमारे संस्कारों में नहीं है। मैं एक, एक विषय रखना चाहता हूं। एक शब्द आया शाही हरम। ये शाही हरम क्या होता है?
भाई।
हिंदुस्तान में परिवार होता है और परिवार में मातृशक्ति का सम्मान होता है। शत्रु की स्त्री को भी शिवाजी महाराज उतना ही सम्मान देते थे जितना घर की स्त्रियों को सम्मान दिया जाता है। लेकिन हमारा भूतपूर्व सैनिक कुलभूषण जाधव जब पाकिस्तान के शिकंजे में फंसा और उसकी पत्नी उससे मिलने गई, तब उसके सुहाग की निशानियां उसके बिछुए तक उतरवा लिए। तब उस दुष्ट और नालायक देश को मैंने जो उत्तर लिखा, यदि मेरी बात आप सब तक, सब तक पहुंच जाए तो मैं समर्थन चाहता हूं कि शाही हरम की औलादें क्या जाने बिंदिया की महिमा।
जी, स्वागत।
शाही हरम की औलादें, तुम कहाँ पैदा हो गए? अकबर बाबर चले आए और उन्होंने हरम बना रखी और उसमें से जो पैदा हुए वे हमको कहते हैं कि हम बड़े खानदानी तहजीब वाले लोग हैं।
शाही हरम की औलादें क्या जाने बिंदिया की महिमा। देख तुम्हारी ओछी हरकत, पूरा भूमंडल सहमा। एक लाख विधवाएं होती माफ नहीं कर करते हम, तेरी दसियों पीढ़ी तक को दे सकते थे गहरे गम। बुजदिल अकड़ दिखाता है अब जादव के घर वालों को, डोकलाम में झुका चुके हैं हम तेरे रखवालों को। तेरी झूठी बातों से दिल्ली मदहोश नहीं होगी, सर्जिकल एक ट्रेलर है सेना खामोश नहीं होगी।
वाह,
बाप तुम्हारे हारे हमसे अब बच्चे भी हारेंगे, घर में घुसकर मारा था फिर घर में घुसकर मारेंगे, घर में घुसकर मारा था फिर घर में घुसकर मारेंगे।
क्या कहना है, वाह भाई बहुत अच्छा, वाह क्या कहा, जिंदाबाद जिंदाबाद, क्या बात है, वाह वाह
क्या सोचता है कि, क्या सोचता है कि चीन तुझे बचा लेगा? देखना डोकलाम में कैसी ठुकाई की हमने। लेकिन चीन को लेकर हमारी कुछ अलग भांति की पीड़ा है। बासठ की याद दिलाता है। चीन भी कहता है कि वो बासठ वाला, बासठ वाला। मैंने उत्तर दिया, बासठ की याद दिलाता है, वो सिक्किम में धमकाता है, सीमा पर सड़क बनाता है, अपनी औकात दिखाता है।
वाह, क्या बात है,
बासठ की याद दिलाता है, वो सिक्किम में धमकाता है, सीमा पर सड़क बनाता है, अपनी औकात दिखाता है। हिंदी चीनी भाई भाई संसद तब समझ नहीं पाई, वो पंचशील के नारे थे, हम गद्दारी से हारे थे।
आ रहे थे, वाह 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 वाह, क्या बात है भैया,
वो पंचशील के नारे थे, हम गद्दारी से हारे थे।
वाह
अब के, अब के विष दंत तोड़ देंगे ड्रैगन, अब के विष दंत तोड़ देंगे, हम एटम बम फोड़ देंगे। सुन पूर्वांचल हथियाने का सपना रंगीन नहीं होगा। सुन पूर्वांचल हथियाने का सपना रंगीन नहीं होगा, और सिक्किम अगर कटा तो फिर दुनिया में चीन नहीं होगा।
वाह, क्या बात है भैया, बहुत अच्छे उपाध्याय, क्या बात, वाह वाह, सभा सजा दी आपने, वाह वाह वाह।
सिक्किम अगर कटा तो फिर दुनिया में चीन नहीं होगा। सिक्किम अगर कटा तो फिर दुनिया में चीन नहीं होगा। हम चीन से निपटना चाहते हैं, लेकिन निपटें कैसे? हमारे देश में लोगों को डर लगने लगता है। कभी नचनिया को दुनियाओं को डर लगता है और कभी-कभी लिखनियाओं को डर लगने लगता है। ये कौन लोग हैं जिन्हें डर लगता है? और वो जो कहता था कि मेरी पत्नी को डर लग रहा है, उसने पत्नी तक को छोड़ दिया। मेरी समझ नहीं आता ये लोग देश कब छोड़ देंगे, कोई गारंटी नहीं है, इसलिए इनकी ज्यादा परवाह करने की आवश्यकता नहीं है। डर किन को लगता है? <clears throat> डर लगता है केवल उनको मन में जिनके प्यार नहीं है।
डर लगता है केवल उनको मन में जिनके प्यार नहीं है।
जिनको उनको वाह।
देश द्रोह के षड्यंत्रों से करते जो इनकार नहीं है, जिन्होंने अपना सब कुछ केवल चीन पाक को माना है। लाल सलामी देकर कहते भारत देश मिटाना है, ऐसे मीर जाफरों का अब मरना बहुत जरूरी है। देश जलाने वालों का अब डरना बहुत जरूरी है, देश जलाने वालों का अब डरना बहुत जरूरी है।
बहुत अच्छा है।
और मेरा मन है कि शौर्य की बात आरंभ हुई है तो 26 दिसंबर को हमारा असली बाल दिवस आने वाला है। 16 तारीख को हमने कल शौर्य दिवस मनाया और हमारा असली बाल दिवस 26 दिसंबर को आने वाला है।
वाह।
बहुत से लोग, मैं साहित्य अकादमी के मंच पर खड़ा हूँ तो जो बोलूँगा मैं प्रयास करूँगा कि जो मुझे ठीक-ठीक मैंने जो इतिहास में पढ़ा है वही बात करूँ। बाल दिवस वह नहीं होता जिनके बाल उड़ जाया करते थे और वे बाल छिपाने के लिए टोपियां लगा लेते थे और उनके जन्मदिन को हमने बाल दिवस मना लिया। बाल दिवस वो था जो नन्हे मुन्ने बालक दीवार में चुन गए और कहा अपना धर्म नहीं देंगे, अपनी गर्दन दे देंगे। उनकी बलिदान, उनकी शहादत का दिन है 26 दिसंबर। मैं उस कविता को महाकाल की भूमि पर खड़े होकर आज पढ़ना चाहता हूं। मैं इस कविता का आरंभ यहां से करूंगा। यदि ये कविता आज उज्जैन में ठीक से सुनी गई तो मैं ये देखता हूं कि ये बाल दिवस का अभियान हम कितने सफल होते हैं कि सच्चा बाल दिवस 26 दिसंबर लोगों को याद आए कि दो बच्चों ने कैसे बलिदान दिया, गुरुपुत्रों ने, दो साहिबजादों ने, जोरावर सिंह और फतेह सिंह जिनके नाम थे।
स्वागतम भाई, स्वागतम भाई।
ए माँ, ए माँ, मस्तक हिमालय साथ तेरा झुकने नहीं देंगे। ए माँ, मस्तक हिमालय साथ तेरा झुकने नहीं देंगे, विजय रथ दौड़ेगा युग युग उसे थमने नहीं देंगे। ये कुर्बानी करोड़ों हिंद के लोगों की थाती है, हमारे शौर्य की गाथा यूं एक दीवार गाती है।
वाह।
हमारे शौर्य की गाथा यूं एक दीवार गाती है। कहाँ नौ वर्ष जोरावर फतेह सिंह साथ ही के थे। दूसरी और तीसरी में पढ़ने वाले विद्यार्थियों से कहा जाए कि आपको दीवार में चुनवा दिया जाएगा, अपना धर्म बदल लो, और वे कहें कि नहीं, हमारी गर्दनें ले लो, हम अपना धर्म नहीं देंगे। दूसरी तीसरी के बच्चे, दिसंबर की सर्दी और उन पर अत्याचार का किस्सा।
कहाँ नौ वर्ष जोरावर फतेह सिंह साथ ही के थे, जिन्हें ईंटों में कुचला था, जिन्हें ईंटों से चुनवाया वे कोमल गात ही तो थे। बढ़ी दीवार जैसे जल नदी में बाढ़ से बढ़ता, वो मुखमंडल पे अद्भुत तेज, मन में थी प्रबल दृढ़ता। तभी एक ईंट छोटे भाई के सिर पर रखी खिसकी, बड़े भाई की छाती से निकल आई जरा सिसकी। बड़े भाई को लगा कि ये क्या हो रहा है। उसकी सिसकी निकली तो छोटे भाई ने सोचा कि बड़ा भाई डर रहा है, और उस डर को दूर करने के लिए एक छोटे बालक ने क्या कहा, उठी दीवार जैसे जल नदी में बाढ़ से बढ़ता, वो मुखमंडल पे अद्भुत तेज, मन में थी प्रबल दृढ़ता। तभी एक ईंट छोटे भाई के सिर पर रखी खिसकी, क्योंकि छोटे की हाइट कम थी तो पहले उसके सिर पे आ गई, बड़ा देख रहा है। तभी एक ईंट छोटे भाई के सिर पर रखी खिसकी, बड़े भाई की छाती से निकल आई तभी सिसकी। दहकता सूर्य सा गोला, दहाड़ा सिंह सा बोला, नहीं डरना नहीं भाई, हमारा धर्म रक्षक है, हमारी भूमि है माई, अमर इतिहास के पन्नों में ये बलिदान गूंजेगा, मेरी आवाज बन करके ये हिंदुस्तान गूंजेगा, मेरी आवाज बन करके ये हिंदुस्तान गूंजेगा।
हिंदुस्तान गूंजे, वाह, बहुत अच्छे है, बहुत अच्छे है, बहुत अच्छे। क्या कहना है, क्या कहना है, क्या कहना है।
बड़े भाई ने कहा, मेरे छोटे, मेरे नन्हे वीर, ये मत सोच कि मुझे दुख हो रहा है। तूने कैसे सोच लिया कि मैं मौत से डर सकता हूं, मैं गुरुजी महाराज का बेटा हूं। उसने कहा कि अभी तेरी उम्र बलिदान देने की नहीं थी, बलिदान देने की उम्र मेरी थी। विधाता ने दिया सौभाग्य हमको प्राण देने का, ये आंसू सिर्फ दुख है बाद में बलिदान देने का। तू छोटा बाद में जाता, हाँ पहले जाना था मुझको, विधाता ने मगर सौभाग्य देकर भेजा है तुझको। तो फिर इस पूरी कविता में अपनी ओर से मैंने केवल दो पंक्तियां लिखी।
स्वागत।
ऐ मासूम हो, तुम्हारा ऋण भला कैसे चुकाएंगे, तुम्हारे चरण चूमेंगे, तुम्हें माथा झुकाएंगे, शपथ बलिदान की हमको कदम रुकने नहीं देंगे, तुम्हारे शौर्य का ये ध्वज कभी झुकने नहीं देंगे, तुम्हारे शौर्य का ये ध्वज कभी झुकने नहीं देंगे।
झुकने नहीं, वाह वाह वाह,
और जब दीवार चुनना आरंभ हुई तब काजी ने कहा, अरे काफिर बच्चों क्यों मरना चाहते हो, छोड़ो ये, तुम्हें केस तो कटवाने हैं, बाल कटवा दो, कह दो कि हमने आज से इस्लाम कबूल कर लिया, तुम्हें राजकुमारों की तरह रखा जाएगा। तब वो जो संवाद है, एक एक व्यक्ति के हृदय में एक एक शब्द गुंजित हो तो लगे कि हमने अपने शहीदों को, अपने पूर्वजों को ठीक से सहेजा है। तब उस बच्चे ने जो इतिहास सुनाया काजी को, और काजी से कहा हम उनके बच्चे हैं, धर्म हेत साका जिन कीजा, धर्म हेत साका जिन किया, शीश दिया पर सिदक न दिया। और फिर कहा, ए जालिम भूल मत गुरु तेग जी दिल्ली पधारे थे, जिसके लिए मैंने ये कविता लिखी। उन बच्चों ने कहा काजी से, ए जालिम भूल मत गुरु तेग जी दिल्ली पधारे थे, ए जालिम भूल मत गुरु तेग जी दिल्ली पधारे थे, प्रतिज्ञा भीष्म थी उनकी तेरे सुल्तान हारे थे। भाई मतदास को चीरा चलाया शीश पर आरा, अरे वो हिंद का था सिंह मरकर भी नहीं हारा। जलाए उबाले जिंदा ही सतदास डाला खोलता पानी, लहू के कतरे कतरे से मगर निकली थी गुरबानी। लपेटी आग अंगों से दयाला जी दौड़ाए थे, ये किस्से हमको दादी माँ ने घर पर ही पढ़ाए थे।
वाह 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 वाह।
दिया जब शीश गुरुजी ने, दिया जब शीश गुरुजी ने, हजारों लोग तब जागे, बचाने शीश का सम्मान चारों ओर से भागे।
दिया।
दिया जब शीश गुरुजी ने, हजारों लोग तब जागे, बचाने शीश का सम्मान चारों ओर से भागे। मरेंगे आज दो बच्चे करोड़ों कल खड़े होंगे, मरेंगे मरेंगे आज दो बच्चे करोड़ों कल खड़े होंगे। हमारे कत्ल की गाथा को पढ़ पढ़ कर बड़े होंगे। मरेंगे मरेंगे आज दो बच्चे करोड़ों कल खड़े होंगे, हमारे कत्ल की गाथा को पढ़ पढ़ कर बड़े होंगे। लड़ेंगे लड़ेंगे युद्ध फिर तुझसे, तेरा ये दर्प तोड़ेंगे, सजेंगे खाल से फिर से तुझे जिंदा न छोड़ेंगे, सजेंगे खाल से फिर से तुझे जिंदा न छोड़ेंगे, सजेंगे खाल से फिर से तुझे जिंदा न छोड़ेंगे।
बहुत अच्छा।
और मैं कविता का समापन करता हूं चार पंक्तियों से।
क्या बात है। स्वागत भाई।
veer ras ka kavi यह संदेश देकर जाता है कि अपने बच्चों को ये पढ़ाना कि यूं ही हमारे बच्चों की, हमारे गुरुपुत्रों की गर्दनें नहीं कटी, हम बदला लेने वाले लोग हैं। गुरुपुत्रों की मृत्यु का इतिहास नहीं पढ़ाया गया तो यह भी नहीं पढ़ाया गया कि उसका बदला किसने लिया, क्या हुआ उस सरहिंद के वजीर का, क्या हुआ उन जल्लादों का जिन्होंने दीवार में चुनवाया गया, क्या जिन्होंने दीवार में चुना, और क्या हुआ उस काजी का। चार पंक्तियों में कविता का समापन करता हूं।
स्वागत है।
भारद्वाज ऋषि का वंशज, वेदों का अनुरागी था, मुगल कांपते थे भय से, guru ka banda bairagi tha.
बहुत बढ़िया, वाह।
समाचार पाया उसने गुरुपुत्रों की कुर्बानी का, और दल पर टूट पड़ा ऐसे जैसे हो सिंह भवानी का। सर हिंद घिरा का जी पकड़ा, सर हिंद घिरा का जी पकड़ा, जकड़ा जकड़े दोनों जल्लाद वहां, बोटी बोटी फिर काट काट मैदान किया शमशान वहां, मैदान किया शमशान वहां। दीवार दिखी बंदा रोया, दीवार दिखी बंदा रोया, अश्कों से ईंटों को धोया, और आज वहां गुरुद्वारा है। त्याग पराक्रम शौर्य सुशोभित यह इतिहास हमारा है, यह इतिहास हमारा।